नमस्कार किसान साथियों। साथियों, आलू का साइज बढ़ाने के लिए ये बेहद ही महत्वपूर्ण वीडियो है। साथियों, वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, अभी लगभग आपकी फसल जो है 40 से 45 दिन की हो चुकी होगी और जो पौधा है आलू का वो लगभग ग्रोथ कर गया होगा, लगभग दो फीट करीब उसकी ऊंचाई भी हो गई होगी। तो देखिए, अब हमें क्या करना है, अब हमें कोई भी ऐसी दवा का इस्तेमाल नहीं करना है साथियों कि जिससे कि पौधे की ग्रोथ और बढ़े। विभिन्न प्रकार की ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो कि पौधों की ग्रोथ को बढ़ाते जाती हैं, आलू का साइज जो है वो छोटा का छोटा रह जाता है। इस वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं साथियों कि कौन सी दवा हमें इस्तेमाल करनी है ताकि आलू का साइज बढ़े और हमें अधिक मुनाफा हो। तो साथियों, ज़्यादा समय न लेते हुए मैं आपको बता देता हूं कि हमें सबसे पहले कौन सी खाद लेनी है। तो देखिए साथियों, सबसे पहले आप ले लें एन पी के जीरो जीरो पचास हमें लेना है। अब साथियों, हमें एक अच्छा सा पीजीआर लेना है, तो हमने इसमें ले लिया है कल्टार। साथ ही साथियों, हमें एक और महत्वपूर्ण चीज़ लेनी है, वो लेनी है बोरोन। ये 20% वाली बोरोन हमें लेनी है। इसे हमें साथियों प्रति एकड़ के हिसाब से 200 ग्राम लगभग हमको इसका इस्तेमाल करना है। अब साथियों, इसका घोल हमें तैयार करना है और हमें छिड़काव करना है। अब देखिए, आप ध्यान रखें साथियों कि जब धूप खिली रहे तब आप इसका स्प्रे करें और ध्यान रखें कि खेतों में नमी बरकरार हो तो इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथियों, अगर पीजीआर की हम आ, मात्रा की बात करें तो आप लगभग इसको 100 एम एल ले सकते हैं प्रति एकड़ के हिसाब से। और जो एमपीके हम लेने जा रहे हैं साथियों, इसको हमको प्रति किलो लेना है प्रति एकड़ के हिसाब से। लगभग 5 लीटर पानी में इन खादों का घोल तैयार करना है साथियों। आप चाहें तो 6 लीटर भी कर सकते हैं। और प्रति एकड़ के हिसाब से हमको 200 लीटर पानी की आवश्यकता पड़ेगी, तो उसमें उसमें 1 लीटर ये जो घोल हमने बनाया है उसका 1 लीटर उसमें टंकी में मिला दें आप और फिर उसका स्प्रे करें। साथियों, चमत्कारिक रिजल्ट आपको मिलेगा और आलू का साइज़ बहुत ही अच्छा होगा। देखिए, हम कोई भी खेती करते हैं तो फ़ायदे के लिए करते हैं साथियों, और अगर हम कहीं पर छोटी मोटी गलती अगर कर गए तो फिर हमें वो फ़ायदा जो है नुकसान में बदल जाता है। तो हमें चाहिए कि हम सतर्क रहें, अपनी फसलों की निगरानी करते रहें साथियों। तो साथियों, ये एक उपाय करिए और आपके आलू का साइज़ ज़रूर डबल होगा और आपको मुनाफा होगा। साथियों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को भी दबा दीजिएगा। साथियों, एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।